Hi everyone, welcome back to my YouTube channel Rupesh Tech. तो आज के वीडियो में हम infosys onboarding को लेकर बात करने वाले हैं। तो फाइनली infosys की तरफ से onboarding का मेल मिलना शुरू हो चुका है और धीरे-धीरे सारे कैंडिडेट को मिल जाएगा। Infosys की जो पहली onboarding डेट है वो है 14 नवंबर 2022। सेकेंड वाली जो onboarding डेट है वो है 21 नवंबर 2022। Infosys की अभी दो onboarding डेट आई है, जिसमें जो आपका पहला onboarding डेट है वो 14 नवंबर 2022 है और सेकेंड वाला जो है वो 21 नवंबर 2022 है। नेक्स्ट बात करते हैं वैसे कैंडिडेट जिनको अभी तक मेल नहीं आया है, यानी नॉट गेटिंग मेल। वैसे कैंडिडेट जिनको अभी तक मेल नहीं आया है उनको क्या करना है, कुछ समय के लिए वेट करना है। होपफुली आपको भी बहुत जल्द मेल मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है अभी, wait for some time, wait for some time, कुछ समय के लिए आपको वेट करना है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो डॉक्यूमेंट शेयर को लेकर है। तो आपको एजुकेशनल डॉक्यूमेंट जो है एक पीडीएफ के फॉर्म में शेयर करना है और ग्रेजुएशन का मार्क्स जो है वहाँ जो कॉलम दिया होगा उस कॉलम में कॉलम वाइज फिल करना है। कॉलम वाइज कहने का मतलब क्या है कि आपको वहाँ पर एक टेबल का फॉर्म दिया होगा, उस टेबल के फॉर्म में आपको क्या करना है, सबसे पहले फर्स्ट सेमेस्टर का मार्क्स भरना है, फिर सेकेंड सेमेस्टर का मार्क्स भरना है, फिर थर्ड सेमेस्टर का मार्क्स भरना है। इसी तरह से आपको क्या करना है, सबसे लास्ट में जो है एट्थ सेमेस्टर का मार्क्स भरना है। तो यह है कॉलम वाइज आपको मार्क्स फिल करना है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है डॉक्यूमेंट शेयर को लेकर। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, टेंथ का मार्कशीट शेयर करना है, फिर ट्वेल्थ का, फिर बीटेक का और फिर पीजी का। बीटेक में क्या करना है, सबसे पहले आपको फर्स्ट सेमेस्टर का मार्कशीट शेयर करना है, फिर सेकेंड सेमेस्टर का करना है, फिर थर्ड सेमेस्टर का करना है। ऐसे ही करते करते आपको क्या करना है, लास्ट में एट्थ सेमेस्टर का मार्कशीट शेयर करना है। यदि आप पीजी हैं तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, फर्स्ट सेमेस्टर का करना है, फिर सेकेंड सेमेस्टर का करना है, फिर थर्ड का करना है और सबसे लास्ट में क्या है, फोर्थ सेमेस्टर का मार्कशीट शेयर करना है। तो ये था infosys onboarding को लेकर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़। onboarding से रिलेटेड कोई क्वेरी या डाउट हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि onboarding की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। That's all for today. तो see you in the next video. Thank you, good bye.